आपका पहला सवार है, किस देश में दुनिया की सबसे चौड़ी सड़क है? आपके ऑप्षन है, A. चीन, B. भारत, C. जापान, D. ब्राजील. इसका सही जवाब है, ऑप्षन D. ब्राजील. आपका दूसरा सवाल है, सबसे पहले नोट बंदी किस देश में हुई थी? आपके ऑप्षन है, A. घणा, B. भारत, C. जापान, D. अमेरिका. इसका सही जवाब है, ऑप्षन A. घणा. आपका तीसरा सवाल है, किस देश के प्रधानमंत्री को शपत लेते ही फासी देने की सजा दी गई थी? आपके ऑप्षन है, A. चीन, B. भारत, C. इंग्लेंड, D. पाकिस्तान. इसका सही जवाब है, आपका चार नमबर सवाल है, उनका जीवन का लगभग कितने वर्ष का होता है? आपके ऑप्षन है, A. 15 वर्ष, B. 25 वर्ष, C. 28 वर्ष, D. 30 वर्ष. इसका सही जवाब है, आपका पांच नमबर सवाल है, कौन सा शहर अंगूरों की पैदावार के लिए प्रसिद्ध है? आपके ऑप्षन है, A. मुंबई, B. नासिक, C. शिमला, D. कश्मी, इसका सही जवाब है, आप्षन B. नासिक, दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रहा हो, तो चैनल को सब्सक्राइब अवर्ष कर लें. आपका अगला सवाल है, फ्लाइंग सिक के नाम से किसे जाना जाता है? आपके ऑप्षन है, A. रोनाल्डो, B. कपिल देव, C. मिल्खा सिंग, D. विराट कोहली. इसका सही जवाब है, आपका साथ नमबर सवाल है, नीमबू और संतरे में कौन सा विटामिन पाया जाता है? आपके आप्षन है, A. विटामिन B, B. विटामिन K, C. विटामिन A, D. विटामिन C. इसका सही जवाब है, आप्षन D, विटामिन C. आपका आठ नमबर सवाल है, भारत का कौन सा राज्य चाय उत्पादन के लिए जाना जाता है? आपके आप्षन है, A. गोवा, B. केरिल, C. कसम, D. नागालें. इसका सही जवाब है, आप्षन C. असम. आपका अगला सवाल है, किस स्थान पर महात्मा बुध ने ज्यान प्राप्त किया था? आपके आप्षन है, A. पटना, B. लुंडिनी, C. सारनात, D. बोध गया. इसका सही जवाब है, आप्षन D. बोध गया. आपका दस नंबर सवाल है, रतौनधी किस विटामिन की कमी से होती है? आपके आप्षन है, A. विटामिन K, B. विटामिन C, C. विटामिन A, D. विटामिन B. इसका सही जवाब है, आप्षन C, विटामिन A. आपका अगला सवाल है, बिहु किस राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है? आपके आप्षन है, A. गोवा, B. असम, C. केरिल, D. छतिसकर. इसका सही जवाब है, आप्षन C, कब्स. आपका बारा नंबर सवाल है, मचली किसकी सहायता से सांस लेती है? आपके आप्षन है, A. मुंग से, B. नाक से, C. कान से, D. गल्फडों से. इसका सही जवाब है, आप्षन D. गल्फडों से. आपका तेरा नंबर सवाल है, सफेद जीराफ किस देश में पाया जाता है? आपके आप्षन है, A. चीन, B. केनिया, C. भारत, D. थाइलेंड. इसका सही जवाब है, आप्षन B. केनिया. आपका चौदा नंबर सवाल है, किस देश में आधी रात को सूरच चमकता है? आपके आप्षन है, A. नॉर्वेग, B. रूस, C. जापान, D. अमेरिका. इसका सही जवाब है, आप्षन A. नार्वे. आपका पंदरा नंबर सवाल है, कृत्वी के अलावा और किस ग्रह पर जीवन संभव है? आपके आप्षन है, A. बुध ग्रह, B. शनी ग्रह, C. मंगल ग्रह, D. व्रिहस्पती ग्रह. इसका सही जवाब है, आप्षन C. मंगल ग्रह. दोस्तों, अगर विडियो पसंद आ रहा हो, तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्च कर ले. आपका 16 नंबर सवाल है, कुट्टा किस रंग को देखकर गुस्सा हो जाता है? आपके आप्षन है, A. नीला रंग, B. लाल रंग, C. व्पिला रंग, D. काला रंग. इसका सही जवाब है, ओप्षन D. काला रंग. आपका 17 नंबर सवाल है, अयोध्या के प्राचीन मंदर को किसने तोड़ा था? आपके ओप्षन है, A. बाबर, B. अकबर, C. हुमायू, D. शाह जहा. इसका सही जवाब होगा, ओप्षन 1. बाबर, आपका 18 नंबर सवाल है, कौन सा पौधा लगाने से घर में लक्ष्मी जी का वास होता है, आपके ओप्षन है, A. तुलसी, B. कंटोला, C. क्रासुला, D. पीपल. इसका सही जवाब है, ओप्षन C. क्रासुला, आपका 19 नंबर सवाल है, पीला सेप कहां पाया जाता है, आपके ओप्षन है, A. चीन, B. भारत, C. अमेरिका, D. न्यूजिलेंड. इसका सही जवाब है, ओप्षन D. म्यूजिलेंड. आपका 20 नंबर सवाल है, भारत का राश्च्य पक्षी क्या है, आपके ओप्षन है, A. बाज, B. मोर, C. कौवा, D. कबूतर. दोस्तों इस प्रश्न का सही जवाब आप सभी लोग कॉमेंट करके बताईएगा, साथ ही अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, धन्यवाद.